इस वीडियो में हम बात करेंगे LKN versus DC Dream11 prediction के बारे में, यानी लखनऊ सुपर जायंट्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच में जो मैच खेला जाएगा आईपीएल 2022 का मैच नंबर 15, उसके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो लोग नए हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पर जरूर जुड़ जाएं, क्योंकि मजा आ रहा है बहुत ज़्यादा इस आईपीएल में और और भी मजे करने की हमारी कोशिश रहेगी। तो जल्दी से आप टेलीग्राम में जुड़ सकते हो। टेलीग्राम में जुड़ना कैसे है, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में नीचे जाके आपको लिंक मिल जाएगा और टॉप के कमेंट में भी आपको लिंक मिल जाएगा। यूट्यूब पे अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तक आप कर क्या रहे हो, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाली मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। परसों हमने बात करी थी सैमसन की वीकनेस है, वो आउट होंगे। कल हमने बात करी थी ईशान किशन की वीकनेस है, वो आउट होंगे जल्दी, और ड्रॉप भी किया दोनों को। आज कौन ऐसा प्लेयर हो सकता है वो भी हमें ढूंढना है, और कौन अच्छे प्लेयर्स हो सकते हैं वो भी हमें तलाश करने हैं। लेकिन सबसे पहले ज़रूरी होता है वेन्यू के बारे में बात करना, जो डीवाई पाटिल स्टेडियम मुंबई का है, जहां मैंने शुरू से आपको ये बताया है कि ग्राउंड काफ़ी बड़ा है, गैप फाइंडर्स यहाँ पे चलते हैं, जो गैप अच्छा ढूंढ सकता है वो यहाँ पे रन अच्छे कर सकता है। और आज तो डेविड वार्नर भी खेलने वाले हैं, तो उनका भी हमें ध्यान रखना होगा, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे लास्ट मैच में स्पिन भी देखने को मिलेगा। आपको याद होगा अगर वॉशिंगटन सुंदर ने दो विकेटें भी निकाली थी। तो यहाँ पे ना आपको एक बार मैं दिखा देता हूँ। देखो ये 2011 के मैचेस हैं, आप समरी देख सकते हो। 2011 में हर विकेट के लिए 24 रन बन रहे थे। 2010 में काफ़ी आप कह सकते हो एवरेज स्कोर चल रहा था। लेकिन 11 और 10 को हम क्यों देखें जब हमारे पास 2022 का डेटा है। चार मैचेस यहाँ पे हुए हैं, पहला मैच हाई स्कोरिंग, दूसरा लो स्कोरिंग, तीसरा high scoring, fourth average scoring, ठीक है। लेकिन विकेट्स आप देखोगे रेगुलरली गई हैं। पिछले तीन मैच में 17, 16, 16 विकेटें गई है। ये दर्शाता है कि बॉलर्स इस ग्राउंड पे जरूरी हैं और क्रूशल भी हैं, ठीक है। यहाँ पे 17 में से 11 फास्ट, यहाँ पे 7 में से 5 फास्ट, यहाँ पे 16 में से 11, यहाँ पे 16 में से 11। तो कहीं ना कहीं फास्ट अच्छा करें, लेकिन स्पिनर थोड़ा थोड़ा गेम में आने लग गए हैं। 40 में से 27 फास्ट, 11 यहाँ पे विकेट जो है स्पिन को है। तो देखोगे तो 56 में से यहाँ पे 38 विकेटें फास्ट को गई हैं, 15 स्पिन को। तो स्पिनर्स गेम में आए हैं इन पर्टिकुलर लास्ट मैचेस में, लेकिन फास्ट का अभी भी बोलबाला है, ठीक है। अगर हम वेन्यू स्टैट्स की बात कर लेते हैं, वेन्यू स्टैट्स देखोगे डीवाई पाटिल स्टेडियम पे, तो यहाँ पर बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें तो ज़्यादा नहीं देखने को मिल रही, क्योंकि लास्ट ही जो मैच हुआ वहीं खेला गया, जहाँ 2010-11 के मैचेस हैं। केवल मनीष पांडे का आपको दिखेगा छः मैच में 124, वार्नर का एक मैच में 46, बाकी लास्ट मैच वाला है राहुल का एक मैच में अड़सठ, यहाँ पे हुडा वन मैच में 51, आयुष बदोनी 19, इवन विकेट्स में आवेश एक मैच में 4, होल्डर एक मैच में 3, क्रुनल एक मैच में 2, ये लास्ट ही मैच में हुआ था, ठीक है। तो लखनऊ सुपर जायंट्स के रोल्स प्लस फॉर्म हम देख लेते हैं। हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड मैंने यहाँ पे रखा हुआ है जो रिसेंट फॉर्म से रहा है बिफोर आईपीएल का, और रोल भी आप देख सकते हो, कौन राइट हैंड है कौन लेफ्ट हैंड है, ठीक है, ये भी आप चीज़ देख सकते हो। अभी दोस्तों मैं आपको लेके चलूंगा कि यहाँ पे लखनऊ की टीम की क्या न्यूज़ है। दोस्तों अभी भी यही न्यूज़ है कि मार्कस स्टोइनिस नहीं खेलना चाहिए, लेकिन सामने दिल्ली की टीम में वार्नर जरूर जुड़ गए हैं, ये अभी तक की न्यूज़ है, तो इस हिसाब से ही टीम बनाएंगे।
तो यहाँ पे लोकेश राहुल जो है जीरो फोर्टी और सिक्सटी एट, लास्ट इसी ग्राउंड पे सिक्सटी एट किया। बाकी क्विंटन डिकॉक सात इकसठ और एक, लुइस दस पचपन और एक, मनीष पांडे छः पाँच ग्यारह, दीपक हुडा पचपन तेरह इक्यावन, ठीक है। मनीष पांडे मुझे लग रहा था लास्ट मैच में हीरो बनेंगे, ग्यारह पे आउट हो गए थे। लेकिन आयुष बदोनी फिफ्टी फोर नाइनटीन और नाइनटीन, कृणाल पांड्या इक्कीस और छः, ठीक है। ये कुछ इनकी बल्लेबाजी रही है। गेंदबाजी टीम की स्ट्रॉन्ग रही है। आवेश खान सात विकेटें, ठीक है, तीन मैच में। होल्डर एक मैच में तीन विकेट, लास्ट ही ओवर में तीनों विकेटें मिली थी उनको। पांड्या यहाँ पे दो विकेट निकाले थे पिछले मैच में, टोटल इस सीरीज में, इस आईपीएल में तीन विकेट निकाल चुके हैं। टाई दो मैच में दो, बिश्नोई तीन मैच में दो, चमीरा लास्ट मैच नहीं खेले, हुडा वो ओवर नहीं किया और मोहसिन खान भी लास्ट मैच नहीं खेले। यहाँ से आपको रियलाइज होगा इनके पांच ही बॉलर यूज हुए थे, लेकिन ट्वेंटी ओवर होल्डर ने डाला था, अठारहवां ओवर आवेश ने और यहाँ पे सोलहवां ओवर बिश्नोई, उन्नीसवां ओवर एंड्रू टाई। तो लगभग यहाँ पे दो ओवर कोई नहीं डाल रहा डेथ में, एक एक ओवर सब करते आए हैं जो हमने लास्ट मैच में देखा। फुल रिकॉर्ड अगर आप देखना चाहते हो, यहाँ पे टोटल आपको लखनऊ का फुल रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। अब वो फुल रिकॉर्ड आप कैसे देखोगे देख लो। यहाँ पे अब आपको पता है कि काइल मायर्स जुड़ चुके हैं, 76 मैच में इनके 992 रन हैं, 18 की एवरेज, दो हाफ सेंचुरीज, 19 विकेट। इस हिसाब से आप हर प्लेयर का रिकॉर्ड देख सकते हो। मैं आपको लेके चलता हूँ यहाँ पे लास्ट ईयर के परफॉर्मर्स पे लखनऊ के। वही नाम Rahul, de Kock, Manish Pandey, Deepak Hooda, Evin Lewis, सारे आपको देखने को मिल जाएंगे। बॉलिंग में आवेश बेस्ट थे, लेकिन वो थे दिल्ली से, इस बार ये दिल्ली के सामने खेलेंगे। होल्डर ने आठ मैच में सोलह विकेट निकाली थी। तो ये कुछ इनके जो प्लेयर्स रहे थे। नाउ दिल्ली कैपिटल्स के प्लेयर्स देख लेते हैं। इन पर्टिकुलर डेविड वार्नर का फॉर्म कैसा है, अच्छे प्लेयर हैं, फॉर्म भी टी ट्वेंटी में अच्छा है, 53 और 49। साथ में एनरिक नोटिया भी खेलने वाले हैं, इनका फॉर्म टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से एक विकेट, तीन विकेट, दो, एक और दो विकेट। ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद इंजर्ड हो गए थे, नहीं खेले। तो कहीं ना कहीं फॉर्म तो दोनों का अच्छा रहा है, लेकिन दोनों आ रहे हैं थोड़ी ब्रेक के बाद, स्पेशली यहाँ पे एनरिक नोटिया। तो ये चीज़ का ध्यान रखना। डेविड वार्नर ने भी बहुत टाइम से टी ट्वेंटी नहीं खेला, ये भी वर्ल्ड कप में ही खेले थे अच्छे से। प्लेयर दोनों शानदार हैं, ये आपको पता है, ठीक है। रोल्स भी आपको दोनों का लिख के दिए, ये राइट आर्म फास्ट है और ये लेफ्ट हैंड बैट्समैन, ठीक है। अब दिल्ली कैपिटल दो में से एक मैच जीती है, अपनी हंड्रेड परसेंट जो कह सकते हो कैपेसिटी टीम से नहीं खेल रहे थे। अब क्योंकि एनरिक नोटिया फिट हो गए हैं, एनरिक नोटिया डायरेक्ट वॉक करेंगे मोस्ट लाइकली खलील अहमद की जगह और टिम साइफर्ट की जगह वार्नर आएंगे, टीम स्ट्रांग हो जाएगी। पृथ्वी शॉ, बड़े मियाँ और यहाँ पे डेविड वार्नर दोनों ही एक्चुअली छोटे ही हैं, तो दोनों छोटे मियाँ हैं, लेकिन दोनों ही अच्छे प्लेयर हैं, ठीक है। तो ये चीज़ देखने वाली बात है, वार्नर और शॉ की जोड़ी सबको तंग कर सकती है। इनका ओपनर प्लस साइड जरूर ट्राई करना। अगर ग्रैंडली का वीडियो नहीं आ पाया तो एटलीस्ट ये आपको यहीं पे बता दूं, ठीक है। बाकी मनदीप सिंह है जीरो और अठारह, ऋषभ पंत वन और फोर्टी थ्री किए, Lalit Yadav has been good forty eight और ट्वेंटी फाइव। और आज क्या ये बॉलिंग करेंगे, क्विंटन डिकॉक को निकालने के लिए मैचअप यूज किया जा सकता है, ध्यान रखना। रॉवमन पाउल जीरो ट्वेंटी, शार्दुल ठाकुर बाईस दो और अक्षर पटेल अड़तीस आठ। बॉलिंग रही है काफी अच्छी। कुलदीप ने एक्चुअली यहाँ पे चार विकेट निकाली है दोनों मैचेस में, बॉलिंग बढ़िया करी है, अपनी लाइन लेंथ दूसरी चेंज कर दिया इन्होंने। खलील अहमद पास चार विकेटें हैं, मुस्तफिजुर रहमान पास एक ही मैच में तीन विकेटें हैं, तो ये लास्ट मैच में खेलते आए साथ ही विकेट लेके गए। अक्षर को यहाँ पे दोस्तों विकेट नहीं मिला लेकिन क्वालिटी ऑलराउंडर है, विकेट भी मिल सकता है, रन भी। Same goes for Shardul Thakur. Thakur को दिल्ली ने बहुत खराब तरीके यूज किया, वो हम बात करेंगे टीम सिलेक्ट करते हुए। ललित यादव दो ओवर पंद्रह पे जीरो, नगरकोटी दो ओवर उनतीस पे जीरो। डीएनबी का मतलब है कि इन्होंने खेलने के बावजूद बॉलिंग नहीं करी, डीएनपी का मतलब है ये खेले ही नहीं, did not play. तो ये दिल्ली कैपिटल के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो हम देखने जा रहे हैं। दिल्ली कैपिटल के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो जब आप देखोगे आपको हर प्लेयर का रिकॉर्ड मिलेगा। वार्नर जैसा प्लेयर 300 मैच में 10,000 से ज़्यादा रन, आठ शतक, पचासी अर्धशतक, कहीं ना कहीं वार्नर जैसा प्लेयर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। नाउ अगर आप बॉलिंग में देखो एनरिक नोटिया का, इनका भी स्टैट्स बहुत बढ़िया, पैंसठ मैच में तिरासी विकेटें, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। प्लस जो इनको इंपॉर्टेंट देता है और एक विकेट जो एलबीडब्ल्यू बोल्ड हो उसके तैंतीस पॉइंट होते हैं और नॉर्मल विकेट पच्चीस, जबकि Anrich Nortje highest percentage of bowled LBW कर रहे हैं, ठीक है। तो ये एनरिक नोटिया की और भी इंपॉर्टेंस बढ़ा देता है। दोस्तों प्लेयर मैचअप्स देख रहे हैं लखनऊ के बल्लेबाज दिल्ली के बॉलर्स के आगे। पहले के एल राहुल का नाम आएगा ऑब्वियसली सबसे की प्लेयर। अक्षर के आगे थोड़ा तंग रहे हैं, दो विकेटें हैं। शार्दुल के आगे एक, खलील के आगे एक, लेकिन खासा तंग रहे हैं खलील के आगे और अक्षर के आगे। खलील की जगह हो सकता है एनरिक नोटिया आ जाए, तो इनके लिए सबसे परेशानी अक्षर पटेल है। I would like to think कि यहाँ पे राहुल रन करने चाहिए, ठीक है, एटलीस्ट थर्टी प्लस लगता तो है मैचअप्स को देखते हुए। डीकॉक देखोगे अक्षर के आगे इनका एक विकेट है, अच्छा खेले हैं। एनरिक नोटिया के आगे एक विकेट है, ठाकुर के आगे एक है और इवन कुलदीप के आगे एक है। इनको आउट करने का बेस्ट चांस रखते हैं यहाँ पे कुलदीप। कुलदीप के बाद जाके एवन लुइस आते हैं। एवन लुइस या मुस्तफिजुर के आगे तीन बार आउट हुए हैं, ठीक है। एनरिक नोटिया दो बार आउट कर चुके हैं एवन लुइस को, तो एनरिक नोटिया इनको भी कर रहे हैं, डिकॉक को भी कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। ठाकुर ने भी एक बार आउट किया एवन लुइस को। ठाकुर ने रन चाहे खा ले लेकिन विकेट कहीं ना कहीं लेके जाते हैं, वो तो दिल्ली इनको यूज नहीं अच्छे से कर रही, जबकि यही धोनी होते थे तो ठाकुर दो दो विकेट ले रहे थे हर मैच में। अब मनीष पांडे देखो मुस्तफिजुर के आगे दो बार आउट है, अगेन मुस्तफिजुर का नाम आया, एवन लुइस के आगे भी आया था, अक्षर के आगे दो बार आउट है, ठाकुर के आगे दो बार आउट है, कुलदीप के आगे एक बार आउट है। लेकिन एक प्लेयर जिन्होंने इनको हमेशा रोक कर रखा है वो देखो 67 बॉल में 43 रन दो विकेट अक्षर पटेल रहे हैं। दीपक हुडा नॉर्मली सबके आगे अच्छे रहे हैं, जीरो विकेट है और रन करने की अच्छी खासी इनके चांसेस रहेंगे। होल्डर साहब देखोगे मुस्तफिजुर के आगे एक बार विकेट, अक्षर के आगे दो बार विकेट, देन कुलदीप के खलील के आगे दो बार और कुलदीप के आगे एक बार विकेट। क्रुणाल पांड्या शार्दुल के आगे दो बार, मुस्तफिजुर के आगे एक बार, बाकियों के आगे विकेट नहीं है। नाउ दिल्ली के बल्लेबाज लखनऊ के बॉलर्स के आगे, वेरी इंटरेस्टिंग। सबसे पहले पृथ्वी शॉ, बिश्नोई को नॉर्मल खेले हैं, क्रुणाल को एक विकेट दिया है, ठीक है। आवेश के सामने खेले नहीं क्योंकि आवेश इन्हीं के टीममेट थे पहले, ठीक है। डेविड वार्नर होल्डर पे एक बार विकेट है, बिश्नोई पे दो बार विकेट है। This is very interesting, Bishnoi will be the key. और बिश्नोई पास आदत है, even despite being a you can say leg spinner, फिर भी लेफ्ट हैंडर्स को तंग करते हैं और वही काम आपको वार्नर साथ दिखा है। टिम साइफर्ट का मैंने मैचअप लिख दिया, खेलने के चांसेस कम है। मनदीप सिंह एंड्रू टाई के आगे एक बार आउट हुए हैं, क्रुणाल के आगे दो बार आउट हुए हैं दोस्तों, ठीक है, ध्यान रखना है।
ऋषभ पंत इंटरेस्टिंग, क्रूनल आंडिया के आगे इन्होंने रन भी किए हैं लेकिन उन्होंने विकेट भी तीन दी है, और जबकि एंड्रू टाई के आगे भी दो सौ स्ट्राइक रेट से खेले, विकेट भी दो दी है, ठीक है। बिश्नोई ने इनको भी थोड़ा रोक के रखा है, अगेन वो लेफ्ट हैंड वाला मैचअप आ गया। पीयूष भाई यार एक तो लेग स्पिनर है, रवि बिश्नोई तो लेफ्ट हैंड के सामने अच्छा कैसे करते हैं, बहुत अच्छी रॉन्गन है बिश्नोई के पास। बिश्नोई ने खुद अपने इंटरव्यू में बोला कि he feels equally good to bowl to a left hander, in fact उनको विकेट ज्यादा लेफ्ट हैंडर की मिलती है even despite being a leg spinner. जबकि आप अक्सर देखोगे एंड्रू टाई के आगे उनकी विकेट है, ठीक है। दोस्तों जब आप अपनी टीम क्रिएट करने आएंगे, विकेट कीपिंग में राहुल पंत और डिकॉक पाएंगे। टिम साइफर्ट इस मैच में मोस्ट लाइकली बाहर जाएंगे, तो ये चीज़ का आप ध्यान रख के खुश हो जाएंगे, ठीक है। पहले आपको बता दूं कि विकेट कीपिंग में ओपनिंग पे राहुल और आपको डिकॉक मिलेंगे, टू डाउन पे आपको मिलेंगे पंत। यहाँ पे राहुल एज प्लेयर खेल रहे हैं, यानी कि विकेट कीपिंग नहीं कर रहे, पंत और डिकॉक एज विकेट कीपर खेलेंगे। फिर भी इंपॉर्टेंस यहाँ तीनों की बहुत है। मैंने सबसे पहले राहुल को ले लिया है, इसके बाद पंत लेना है, डिकॉक लेना है या दोनों को लेना है, वो हम डिस्कस करेंगे आगे जाके। राहुल ओपनिंग पे है, इस ग्राउंड में लास्ट टाइम स्टार्ट किया, इनको जरूर लूंगा। बल्लेबाजी सेक्शन में दोस्तों वार्नर आ गए हैं। सबसे पहले मैंने वार्नर को पिक कर लिया है। वार्नर को लेने का रीजन क्या है, वार्नर एक स्ट्रॉन्ग प्लेयर है, अच्छी फॉर्म में, फिफ्टी और फोर्टी नाइन रिसेंट में हमने देखा, अच्छा करना चाहेंगे आईपीएल में। सनराइजर्स जहाँ पे ये तंग थे वहां से ये निकल गए हैं, यहाँ पे पॉइंट प्रूफ करना चाहेंगे कि वो स्टिल आईपीएल लेजेंड है, इनसे ज़्यादा पचास किसी ने मारी नहीं है, ठीक है, इस टूर्नामेंट में। तो वार्नर का ध्यान रखना। काफ़ी लोग इनको सीवीसी भी कर देंगे डायरेक्टली, मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी मैंने पृथ्वी शॉ को लिया। पृथ्वी शॉ और वार्नर की जो जोड़ी है, मुझे उसकी एक्साइटमेंट है। एक भारत का यंगिस्तान का प्लेयर और एक एक्सपीरियंस प्लेयर फॉर्म जहाँ कह सकते हो ऑस्ट्रेलिया, मज़ेदार पार्टनरशिप होने वाली है। साथ में दोस्तों आपको एक प्लेयर और पिक करना है, वो एवन लुइस हो सकते हैं, या फिर अब देखो दीपक हुडा को इस कैटेगरी से ही निकाल दिया, मुझे नाराज कर दिया, नहीं तो मैं दीपक हुडा को लेता, और मनदीप सिंह हो सकते हैं, ठीक है। Now you know what the problem is, the problem is credits. अगर क्रेडिट हमारे पास नहीं हुए हमें मनदीप को ही लेना पड़ेगा, ठीक है। और मुझे पता है क्रेडिट प्रॉब्लम आएगी, मैं मनदीप को ही लूंगा, लेकिन बाद में आएंगे यहाँ पे, क्योंकि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ प्रॉब्लम है, मैं बस ऐसे ही नहीं बोलता जा रहा, ठीक है। बाकी मनदीप की रिप्लेसमेंट सरफराज खान भी हो सकते हैं, जिस हिसाब से परफॉर्मेंस किया सरफराज ने डोमेस्टिकली अच्छा किया है। अब मायर्स भी अवेलेबल है बट खेलने के कम चांसेस। मनन वोरा भी है, रिपल पटेल है, अश्विन हेबार है, यश धुल और करण शर्मा। स्टैट्स वाइज देखोगे तो इसमें मुझे मनदीप सिंह ही बेस्ट लगते हैं, बट उनका परफॉर्मेंस लास्ट मैच में चार चौके मारे और कुछ नहीं किया, आउट हो गए, ठीक है। ऑलराउंडर्स पे आते हैं। ऑलराउंडर्स में होल्डर को तो लेना ही है भैया, कमेंट कर दो। आप लोगों को पता है क्या कमेंट करना है, फटाफट कमेंट कर दो। होल्डर को जब तक इंटरव्यू नहीं मिलता हमारे चैनल पे, जब तक हम नहीं बुला लेते होल्डर आए इंटरव्यू लेके जाएं, तब तक होल्डर भैया का कमेंट करते रहे, होल्डर बाबा की जय, ठीक है। बाकी यहाँ दीपक हुडा है, भाई हुडा को भी लेना इंपॉर्टेंट है। प्रॉब्लम क्या आ रही है हुडा की, इनको बॉलिंग कम मिल रही है, लेकिन ये थ्री डाउन पे जिस हिसाब से बल्लेबाजी कर रहे हैं भाई, मेरे को तो मजा ही बहुत आ रहा है इनकी बल्लेबाजी देख के, हर मैच में अच्छा खेल रहे हैं। होल्डर तो हमारे पास रहेंगे, इनके चार ओवर प्लस बल्लेबाजी है, हुडा का हम बाद में देखेंगे। और दोस्तों ओपनिंग पे भी सामने दिल्ली के कौन है, वार्नर, तो who knows कि इनको ओपनिंग पे ही बॉलिंग करवा दें एक दो ओवर ऑफ स्पिनर को, ठीक है। बाकी अक्षर पटेल हैं, अक्षर पटेल तो क्रूशल रहेंगे ही, इनको लेना जरूरी है, इनके चार ओवर भी आते हैं प्लस ये रन भी कर लेते हैं, ठीक है। तो ये अक्षर की खास बात है, फोर्टी थ्री परसेंट सिलेक्शन पे नहीं जाना। क्रुणाल पांड्या वही काम करते हैं जो अक्षर करते हैं, left hand batsman, left arm orthodox, तो इनको भी ले सकते हो। लास्ट मैच में इसी ग्राउंड पे दो विकेट थी।
ललित यादव ने दोनों मैच में रन किए हैं, बल्लेबाजी से अच्छा खेले हैं, ठीक है। Not out जाते हैं मैक्सिमम टाइम्स, मैं आपको पहले बता चुका हूँ, फील्डिंग में अच्छे फील्डर हैं। प्रॉब्लम है इनको लास्ट मैच में ओवर नहीं मिला, लेकिन क्या ये डीकॉक को ओवर डाल सकते हैं, क्योंकि डीकॉक दोस्तों लेफ्ट हैंड प्लेयर हैं और लास्ट मैच में वॉशिंगटन ने उनको आउट किया। ये देख के हो सकता है दिल्ली यूज़ करे, लेकिन जितना मैं दिल्ली की मेंटेलिटी को समझता हूँ, ऋषभ पंत के पास मुस्तफिजुर है, एनरिक नोटिया है, एनरिक नोटिया को वो यूज़ करेंगे डीकॉक के आगे, क्योंकि एनरिक नोटिया ने पहले भी डीकॉक को आउट किया है। मिचेल मार्श अभी अवेलेबल नहीं है, मार्कस स्टोइनिस का फिफ्टी, इनफैक्ट फिफ्टी फिफ्टी नहीं, एट्टी ट्वेंटी है, एट्टी परसेंट अवेलेबल नहीं है, ठीक है। कृष्णप्पा गौतम अभी नहीं खेलेंगे, प्लेयर अच्छे हैं। लेकिन दोस्तों बॉलिंग कैटेगरी पे हमारे पास अच्छे अच्छे प्लेयर हैं। सबसे पहले आवेश खान को ले लिया, लास्ट मैच में चार विकेट लेके गए थे। मुस्तफिजुर को ले लिया, लास्ट मैच में तीन विकेट लेके गए थे। दोनों ही अच्छे बॉलर है, दोनों ही डेथ में भी ओवर कर सकते हैं। कुलदीप को मैंने नहीं लिया है, आप ले सकते हो। मैंने रवि बिश्नोई को प्रेफर किया है। लखनऊ के रवि बिश्नोई मुझे लगता है ज़्यादा क्रूशल विकेट टेकर हैं। कुलदीप को विद ऑल रिस्पेक्ट आप ले सकते हो, ये भी अच्छे विकेट टेकर हैं। प्लस मैंने जो वर्जन कुलदीप का पिछले दो मैचेस में देखा है, मेरे को बहुत टाइम से नहीं देखने को मिला। वर्जन क्या पीयूष भाई इनका क्या अपडेट हो गया? अपडेट नहीं, इनकी बॉलिंग लाइन लेंथ बहुत बेहतर हो गई है और अब ये विकेट के लिए जा रहे हैं, नहीं तो ये अपनी लेग स्टैंड जैसे ये विकेट है और यहाँ से कुलदीप बॉलिंग कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे टप्पा डालते थे और यहाँ स्पिन होती थी। इससे बैट्समैन क्या होता था, यहाँ पे शॉट लगाता था फाइन लेग पे, लेग पे, और विकेट नहीं देता था। अब इनकी यहाँ पे आ रही है, यहाँ से ऐसे स्पिन भी डाल रहे हैं और ऐसे स्पिन भी डाल रहे हैं दोनों साइड। आप समझ रहे हो? मैं फिर बताता हूँ आपको एक्चुअली हो क्या रहा है, मजा आएगा बताने में। मान लो ये पिच है, ठीक है, ये पिच है और ये है बल्लेबाज, कितनी घटिया मेरी ड्राइंग है। अब कुलदीप यहाँ पे, यहाँ से बॉलिंग कर रहे हैं, ठीक है। कुलदीप ना पहले क्या करते थे, यहाँ बॉल डालते थे, यानी लेग स्टंप के बाहर। तो एक राइट हैंड बल्लेबाज उनको यहाँ पे फाइन लेग पे शॉट लगा देता था लेग पे, और आराम से खेलता रहता था। अब कुलदीप क्या कर रहे हैं, अब कुलदीप ऑफ स्टंप पे डाल रहे हैं, तो या तो वो बॉल इधर को निकलती है, कुलदीप दोनों साइड स्पिन कर लेते हैं, या इधर को, और वो बल्लेबाज जिस जिसको रीड करना आता ही नहीं, वो एलबीडब्ल्यू का शिकार बनता है, ठीक है। तो ये चीज़ देख के चलना। यहाँ पे खलील अहमद भी हैं, लेकिन मैं खलील अहमद को नहीं ले रहा। एंड्रयू टाई भी हैं, लेकिन मैं एनरिक नोटिया को ले रहा हूँ, शार्दुल ठाकुर को ले रहा हूँ। पीयूष भाई अगर आप इन सबको ले लोगे तो हमारी टीम कैसे होगी? देखो पहले तो इधर मनदीप सिंह को लें, हमारे पास अभी भी एक क्रेडिट। आप देखो मैंने पांच बॉलर लिया, आवेश, मुस्तफिजुर, रवि बिश्नोई, एनरिक नोटिया और शार्दुल ठाकुर। इनमें से आप किसी को भी लीव करके इजीली क्विंटन डिकॉक ले सकते हो। For the timing Ravi Bishnoi या फिर मुस्तफिजुर में से किसी को छोड़ देते हैं, रवि बिश्नोई को छोड़ते हैं, क्योंकि Anrich Nortje is crucial bro, उनको नहीं छोड़ा जा सकता, अच्छे इंपॉर्टेंट फास्ट बॉलर हैं। एंड्रयू टाई भी डेथ में बॉलिंग करते हैं। तो आज का मैच बॉलिंग सेक्शन बहुत अच्छा है, लेकिन लोग आज बॉलर तीन ही लेके आएंगे। अब शार्दुल को लोग क्यों ड्रॉप कर रहे हैं? क्योंकि दिल्ली इनको इतना खराब यूज कर रही है भाई। चेन्नई ने इनको पूरे सालों साल दिखाया कि शार्दुल को पावर प्ले में बॉलिंग नहीं देनी, पावर प्ले के बाद देनी है। और ये लोग करते ही हैं सेकंड ओवर, फोर्थ ओवर, या फिर पहले मैच में फर्स्ट ओवर शार्दुल को दे दिया था। मुझे नहीं समझ आ रही कि शार्दुल को वेस्ट करना क्यों चाहते हैं इतना महंगा खरीद के, या तो अच्छे से यूज करें। तो शार्दुल को यूजेज अच्छा नहीं मिल रहा, वरना ये विकेट टेकर है with Anrich Nortje and Mustafizur Rahman. I hope Delhi वाले दिमाग लगाएं और इनको सही जगह यूज करके जाएं। यही रीजन है मैंने शार्दुल को लिया है। लास्ट मैंने यहाँ पे डीकॉक को दोस्तों पिक किया, ये बनती है मेरी टीम। रवि बिश्नोई मुझे अगर चाहिए रहेंगे तो मुझे किसी को निकालना पड़ सकता है, दीपक हुडा मुझे चाहिए रहेंगे तो मुझे किसी को निकालना पड़ सकता है, क्रेडिट का इशू है। दिल्ली का ही टॉप थ्री मैंने यहाँ पे लिया, ठीक है, दिल्ली का टॉप थ्री लिया।
ठीक है, लखनऊ के टॉप टू लिए हैं तो ऐसा नहीं है कि बल्लेबाज लखनऊ के नहीं है हमारे पास। Then holder और अक्षर पटेल बॉलिंग ऑलराउंडर्स। Then यहाँ पे दोनों टीम्स के हम देखेंगे बॉलर तो बहुत ही शानदार है। लखनऊ से एंड्रयू टाई, आवेश खान, रवि बिश्नोई और दिल्ली से कुलदीप यादव, ठाकुर, नोटिया, मुस्तफिजुर। बॉलिंग सेक्शन बहुत अच्छा है, आज का मैच डिसाइड करेगा। और हमने पिछले मैचेस में क्या देखा है, पिछले तीन मैचेस में दोस्तों मैं आपको मोटिवेट कर रहा हूँ क्योंकि बॉलर अच्छा कर सकते हैं। सोलह सत्रह और I think सत्रह, सोलह सत्रह और सोलह विकेट, ऐसा कुछ देखा पिछले तीन मैच में इस ग्राउंड पे, ध्यान देना। अब कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए दोस्तों पिक्स बहुत है। यहाँ पे आप देखोगे लोग क्या करेंगे, वार्नर को करेंगे, राहुल को करेंगे। हम होल्डर का हमेशा ध्यान रखेंगे, होल्डर भैया की जय। ठीक है, तो मैंने अपनी कैप्टनसी या राहुल को दी है, वाइस कैप्टनसी मैंने अपनी होल्डर को दी है। आप चाहो यहाँ पे चेंज करना तो आप चेंज भी कर सकते हो, आप वार्नर को या इवन अगर ऋषभ पंत को ले रहे हो ट्राई कर सकते हो। मैंने ऋषभ पंत के ऊपर डीकॉक को सिलेक्ट किया as opener plus wicket keeper, आप यहाँ पे ले सकते हो ऋषभ पंत को भी। होपफुली ऋषभ पंत जो है वो बिश्नोई के आगे थोड़ा सा तंग रहे, ये थोड़ी सी सोच रही है। पता नहीं कितना ऋषभ पंत यहाँ पे अच्छा करेंगे क्योंकि थर्टी प्लस कर सकते हैं, बट मुझे मैनेज करने थे क्रेडिट, उनको भी अगर मैंने ले लिया तो भाई टीम नहीं बनेगी, बहुत मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, सो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला। अगर आपको लगता है कुछ सीखने को मिला है तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो हमारा। देखो फाइनल टीम में चेंजेस हो जाते हैं, वहाँ कोई हीरो निकल आता है फिर हम जीत जाते हैं, हाँ कुछ लोग वीडियो वाली टीम ही निकाल लेते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ का ध्यान रखना। ठीक है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, बहुत कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और टॉप कमेंट से जुड़ना है, साथ में वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसको नीचे थोड़ा स्क्रॉल करोगे तब दिखेगा। यूट्यूब पे अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर दीजिए, क्योंकि मैं आपको तभी मिलूंगा अगली वीडियो में। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।